नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Daily Rojgar की एक नई वीडियो पर, जहां पर MP Free Scooty Yojna 2024 से जुड़ी काफ़ी महत्वपूर्ण खबर आप सभी छात्रों को मिलने वाली है। यदि आपने भी टॉप किया है तो आप सभी के लिए आज से ही पैसा मिलना शुरू होने वाला है। तो किसको और कब मिलेगी फ्री स्कूटी, क्या है नया बड़ा अपडेट, तो आप सभी इस वीडियो पर अंत तक बने रहकर देखने वाले हैं। सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि फ्री स्कूटी योजना क्या है। जैसा कि आपको पता है कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शिक्षा प्रोत्साहन के रूप में इस योजना को साल 2023 में शुरू किया गया था, जो कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा इस योजना के तहत हर साल प्रत्येक स्कूल के एक टॉपर छात्र और एक टॉपर छात्रा को स्कूटी प्रदान करने का वादा किया गया। इस प्रकार से पिछले साल इस वादे को पूरा करते हुए सभी छात्रों को यह प्रोत्साहन मिल चुका है। इसी प्रकार से अब साल 2024 में भी आप सभी के लिए स्कूटी योजना से लाभ मिलेगा, जिसकी पात्रताएं कुछ इस प्रकार रहने वाली हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिन छात्रों द्वारा मध्य प्रदेश के शिक्षण संस्थानों में कक्षा 10वीं और 12वीं का अध्ययन किया गया, जिन विद्यालयों के छात्रों ने 12वीं में टॉप किया है, इसके अलावा जो कि मध्य प्रदेश के स्थायी निवासी छात्र हैं, उन सभी के लिए फ्री स्कूटी योजना 2024 का लाभ मिलने वाला है। इसके बाद बात की जाए किसको मिलेगा फ्री स्कूटी योजना का लाभ, तो आप सभी देख सकते हैं कि साल 2023 में केवल एक एक टॉपर लड़के और लड़की को इस योजना से लाभ पहुंचाया गया था। इसके बाद नया अपडेट आया जो कि चुनावी वादे के तौर पर कहा गया कि तीन लड़के और तीन लड़कियों को इस योजना के तहत स्कूटी प्रदान की जाएगी। मतलब तीन टॉपर्स लड़कियां और तीन टॉपर्स लड़के को साल 2024 में लाभ दिया जाएगा। लेकिन जैसे ही मोहन यादव जी की सरकार आई, उन्होंने इस योजना के तहत बड़ा अपडेट जारी किया, जिसके मुताबिक केवल साल 2023 के अनुसार ही स्कूटी योजना का लाभ एक विद्यार्थी और एक लड़की विद्यार्थी को लाभ मिलने वाला है। इस प्रकार से आपके लिए यहाँ पर यह बड़ी अपडेट थी जो कि आज मिल चुकी है। सबसे महत्वपूर्ण बात होने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कब से फ्री स्कूटी मिलना शुरू होने वाली है। तो आपको बता दें कि यदि आपने भी टॉप किया है तो आपके लिए नया अपडेट आ चुका है, जिसमें एक टॉपर्स लड़का और एक टॉपर्स लड़की के लिए स्कूटी मिलने वाली है, जो कि जून के अंतिम सप्ताह या जुलाई के पहले सप्ताह तक आप सभी के बैंक खाते में पैसा ट्रांसफ़र करते हुए प्रदान की जाएगी। आपके बैंक खाते में स्कूटी खरीदने हेतु तो पैसा भेजा जाएगा। इस प्रकार से आप स्कूटी योजना के लाभार्थी बन सकेंगे। आपको बता दें कि कितना खर्च आने वाला है इस प्रकार की योजना के तहत, तो आपको बता दें कि वर्तमान में चल रही इस योजना के तहत 8000 छात्रों को लाभ मिलेगा, जिसका कुल खर्च 80 करोड़ रहने वाला है। लेकिन यदि शिवराज सिंह चौहान जी की घोषणा के अनुसार उस वादे पर अमल किया जाए तो छात्रों की संख्या 25,000 से अधिक होगी, जिसका बजट दो तिरपन करोड़ रहने वाला है। आपको बता दें कि कौन सी योजना पर अमल किया जाएगा, इसका निर्णय अब तक स्पष्ट नहीं हुआ है, लेकिन आप सभी के लिए बहुत जल्द नया निर्णय आते ही जानकारी प्राप्त हो जाएगी। यदि आप भी टॉपर्स रहे हैं तो आप सभी लगातार ऐसी अपडेट्स इस चैनल पर देखते रहें। धन्यवाद।